Hello everyone, इस video में मैं आपको step by step बताऊंगी कि कैसे आप अपने घर से या ऑफिस से या किसी भी लोकेशन से uber cab book कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, uber cab को आप अपने मोबाइल से ही बुक कर सकते हैं। आप अपने लिए एक पर्सनल कैब यानी कार, ऑटो या बाइक बुक कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल reasonable price पर। साथ ही में आप अपने फैमिली या friends के लिए भी किसी भी लोकेशन से uber cab book कर सकते हैं और साथ ही उनके लोकेशन को ट्रैक भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर में जाकर uber ऐप इंस्टॉल करेंगे। अब ऐप को ओपन करेंगे। यहाँ आप लोकेशन को एक्सेस करने के लिए परमिशन देंगे। अब यहाँ आप गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले आप लॉगिन करेंगे। यहाँ आप अपने गूगल या फेसबुक आईडी से लॉगिन कर सकते हैं। आप अपने मोबाइल नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं। हम मोबाइल नंबर से लॉगिन करेंगे। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर 4 डिजिट का uber कोड आएगा। यहाँ अपने आप कोड वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ आपका uber अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब आप uber cab book कर सकते हैं। Uber cab book करने के लिए वेयर टू पर क्लिक करेंगे। यहाँ आप देखेंगे ये मेरा प्रेजेंट लोकेशन है, यानी अभी जहाँ आप है उसका लोकेशन ऑटोमेटिकली यहाँ आ जाएगा। अब आप जहाँ भी जाना चाहते हैं उसका लोकेशन यहाँ आप टाइप करेंगे। जैसे कि मुझे पुणे रेलवे स्टेशन जाना है, यहाँ मैंने टाइप कर दिया। अब यहाँ आप किस तरह की कैब बुक करना चाहते हैं यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि Uber Go, Uber Auto, Uber Go sedan. नीचे स्लाइड करेंगे तो और भी ऑप्शंस आएंगे और सबके सामने प्राइस लिखा हुआ है। यहाँ Uber गो सिलेक्ट करेंगे। इसमें 4 लोग बैठे जा सकते हैं। नीचे यहाँ पेमेंट का ऑप्शन है। यहाँ ऐड पेमेंट मेथड पर क्लिक करके आप किस तरह से पेमेंट करना चाहते हैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। मैंने कैश सिलेक्ट किया है। यहाँ चूज़ Uber गो पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ आप कंफर्म पिकअप पर क्लिक करेंगे। अब आपके आसपास में जितने भी Uber गो कार हैं उनको सर्च करेगा और जो भी Uber गो कार आपके लोकेशन के पास होगा वो आपके लिए बुक कर दी जाएगी। ड्राइवर के पास आपकी लोकेशन आ जाएगी। यहाँ टाइम शो हो रहा है, 3 मिनट में ड्राइवर आपके लोकेशन पे पहुंच जाएगा। यहाँ ड्राइवर का नाम है, ड्राइवर की फ़ोटो है और यहाँ कार का नंबर भी शो हो रहा है।
अब जब कार आपके पास आ जाएगी तब ड्राइवर आपसे फोर डिजिट पिन मांगेगा। आप ये पिन ड्राइवर को बताएंगे और आपकी राइड वेरीफाई हो जाएगी और आप कार में बैठ जाएंगे। थोड़ा पेज को स्लाइड डाउन करेंगे, यहाँ ड्रॉप ऑफ टाइम शो हो रहा है, यानी आप कितने बजे अपने लोकेशन पे पहुँचेंगे उसका टाइम यहाँ शो हो रहा है। नीचे यहाँ प्राइस लिखा है, आप कितना पेमेंट करेंगे। अब मान लीजिए अगर आपको इस ट्रिप को कैंसिल करना है तो यहाँ आप कैंसिल पर क्लिक करके यहाँ आप रीज़न सेलेक्ट करेंगे। यहाँ आप स्किप भी कर सकते हैं और यहाँ आप येस कैंसिल पर क्लिक कर देंगे, आपकी ट्रिप कैंसिल हो जाएगी। सो, इस तरह से आप अपने लिए एक पर्सनल uber cab book कर सकते हैं। एक बात और, आप अपने family members या friends के लिए भी किसी भी लोकेशन से uber cab book कर सकते हैं और उनकी location को track भी कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ आप वेयर टू पर क्लिक करेंगे। अब आपके family members या friends अभी जहाँ हैं उसका लोकेशन यहाँ टाइप करेंगे और नीचे जहाँ उन्हें जाना है उसका लोकेशन यहाँ टाइप करेंगे। अब यहाँ आपके सामने कुछ ऑप्शन शो होंगे। यहाँ आप uber auto, Uber go car या बाइक बुक कर सकते हैं और उनका प्राइस भी सामने शो हो रहा है। आप अपने चॉइस का कैब सिलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ uber auto सिलेक्ट करूँगी। यहाँ आप पेमेंट मेथड सिलेक्ट कर लेंगे और कंफर्म uber auto पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पिकअप कंफर्म करेंगे। अब आपके family members या फ्रेंड के लिए कैब बुक हो जाएगा। यहाँ आपका ड्राइवर का नाम, ड्राइवर की फ़ोटो और ऑटो नंबर दिखाई देगा और यहाँ आप देखेंगे दो मिनट में आपका कैब ऑटो आपके फैमिली या friends के लोकेशन पे पहुँच जाएगा। अब ड्राइवर को फोर डिजिट पिन बताएंगे और राइड वेरीफाई हो जाएगा और आपके family members या फ्रेंड उस कैब में बैठ जाएंगे। अब यहाँ से आप अपने friends या फैमिली मेम्बर के लोकेशन को track भी कर सकते हैं। आप इस ट्रिप के स्टेटस को share भी कर सकते हैं, जिसके लिए यहाँ आप शेयर पर क्लिक करेंगे। अब ऐड कॉन्टैक्ट्स पर क्लिक करेंगे, परमिशंस को अलाउ करेंगे। अब यहाँ आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट आ जाएगी। यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे जिसे भी आप इस ट्रिप के स्टेटस को share करना चाहते हैं और शेयर स्टेटस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ आप देख भी सकते हैं। डेस्टिनेशन पर पहुँचने के बाद आप पेमेंट कर देंगे। तो इस तरह से आप बहुत इजीली uber cab book कर सकते हैं।
I hope आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.